नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है फिर एक बार sumit iti plumber channel पर। आज आप देख रहे हो जो ये टंकी है थ्री लेयर की, और प्लम्बर ने इसके अंदर जो टंकी का ज्वाइंट होता है इसमें कनेक्शन कर दिया है। अब जो मालिक है वो पर, बहुत परेशान है क्योंकि उसकी टंकी सिर्फ एक साल के अंदर ही ख़राब हो गई है, जबकि इसकी पाँच साल की वारंटी है, पर एक साल के अंदर ये ख़राब हो गई है। ये देख रहे हो आप, ये ज्वाइंट से हम जितना इसको अब टाइट करेंगे कनेक्शन को, उतना ये लीक करती चली जाएगी ऊपर तक, और ये ज्वाइंट इसका खुलता चला जाएगा ऊपर तक। ये टंकी का ज्वाइंट होता है, आप देख रहे हो ये यहाँ से लीक कर रही है। ये हमने वॉल लगा रखा है, इसमें दोबारा टंकी कनेक्शन लगाया है, पहले वाला ख़राब हो गया है। इसमें मकान मालिक ने एमसील वगैरह लगा के देख लिया है बिल्कुल। ये देख रहे हो आप, यहाँ पे कनेक्शन करना होता है जो साइड में दिखाया हमने आपको, या इसके दूसरी साइड भी हम आपको दिखाएंगे, उस साइड भी आप कनेक्शन कर सकते हो। मतलब ज्वाइंट को छोड़ के आप कहीं पे भी कनेक्शन ले सकते हो। तो आपको आगे से मतलब ध्यान रखना है। पहले हमने आपको, आपने ये टंकी को खाली कर लेना है एक बार, हम आपको ये कनेक्शन करके दिखाएंगे कि कैसे ये कामयाब हो सकती है, जो दो तीन साल और निकाल सकती है टंकी। पहले एक बार टंकी को बिल्कुल साफ़ कर लेना, पानी को नीचे तक टंकी को खाली कर लेना है। ये देखो बंदर जो पाइप तोड़ देते हैं, उसका भी हम आपको बता रहे हैं साथ में। ये एयर वाल लगा, लगाएंगे हम अब, इसमें बंदर ने पाइप तोड़ दिया इसका और बिल्कुल काम ख़राब हो गया है। हम ये जो एयर वाल है, ये एयर वाल लगाने के बाद में बंदर इसको नहीं तोड़ पाते हैं या बच्चे भी नहीं तोड़ पाते हैं, और हमारी जो हवा होती है टंकी के अंदर वो भी नहीं बनती है। अब हम इसको एयर वाल को लगाएंगे। ये टी दिखा रहे हैं आपको, ये टी लगा के ब्रास की टी, और इसमें आधा इंची की एयर वाल लगाने वाले हैं। ये देख रहे हो आप, हमने लगा दिया है। और हमने एम सील लगा के और एराडाइट से इसका लेप कर दिया है। इसको कम से कम तीन घंटे सूखने के बाद ये टंकी और कहीं से लीक हो सकती है, लेकिन यहाँ से लीक नहीं होगी। ये देख रहे हो, हमने अभी इसमें पानी नहीं भरा है। ये हम कम से कम तीन घंटे तक सुखाएंगे। और हमने एयर वाल भी लगा दिया है, ये आप देख रहे हो, इसको भी नहीं तोड़ सकते बंदर अब। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको हमारी इन्फॉर्मेशन, ज़रूर बताएं कमेंट करके। चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।